हाय गाइज, मैं Mohan verma, Anmol study point में आपका स्वागत है। आज मैं case study 511.1 का जो है उसके बारे में विस्तृत चर्चा करने जा रहा हूँ। दोस्तों, यदि मेरे चैनल पर आप यदि नया हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें। मैं आपका दिल से हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं case study. Case study में इस तरह का फॉर्मेट आपको बनाने होंगे। ये फर्स्ट पेज का, जिसमें आपका नाम, इनरोलमेंट नंबर, स्टडी सेंटर का नाम, एड्रेस, अपने स्कूल का नाम और एड्रेस, इतना आपको फर्स्ट पेज में डिजाइन के साथ आप बना सकते हैं, स्टाइलिश के साथ बना सकते हैं। उसके बाद दूसरे पेज में आपको आइडेंटिफिकेशन डाटा, आपको इसमें उस बच्चे के बारे में देना है जिसका आप case study कर रहे हैं, जो आपके स्कूल में पढ़ रहा है, जिसका कोई समस्या है और उस समस्या के निदान के लिए आप case study कर रहे हैं, उसके बारे में यहाँ पर आपको देना है। यहाँ आप देख रहे हैं कि बच्चा का नाम है, जन्मतिथि है, आ, मेल फीमेल है, फा-, फादर्स का नेम है, मदर्स का नाम नेम है, गार्डियन। जब फादर मदर नहीं होगा तब गार्जियन आएगा। किस क्लास में पढ़ रहा है, उसका एड्रेस क्या है, तो ये दूसरे पेज में आप लिखेंगे। और यदि संभव हो तो यहाँ पर एक बॉक्स जैसा बना करके आप यहाँ पर फोटो भी चिपका सकते हैं उस बच्चे का जिसका आप case study कर रहे हैं, जिसका आप डिटेल दे रहे हैं, उसका यहाँ पर आपका एक फ़ोटो डाल सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक चलते हैं। उसके बाद उसके परिवार से संबंधित है, जिसमें उसका पेरेंट्स का मंथली इनकम, आ, उनके फादर क्या करते हैं। यहाँ पर मैं जिसका case study किया हूँ वह लेबर है और टेंथ पास है। उसकी माँ क्या करती है और कितनी पढ़ी लिखी है, नौवां पॉइंट में देना है। तो उसकी माँ जो है हाउस वाइफ है, यानी गृहिणी है और पाँचवीं पास है। Number of brother and sister, उसको कोई भाई नहीं है इसलिए हमने जीरो दिया है, और उसको एक बहन है तो एक बहन दिए। अब वो सबसे बड़ा है या छोटा है या मंझला है, किस रेंज का, वो अपने भाई बहनों में आ, कौन सा है, ये ग्यारह नंबर में देना है, उसका पोजीशन क्या है। तो ये सबसे बड़ा है तो यहाँ पर हम एल्डर दिए हैं। अब आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में आप देख रहे हैं कि लिखा हुआ है recording of the problem and solution. इसमें पहला जो ये टॉपिक है objectives of the case study, मतलब उद्देश्य। आप case study क्यों करना चाह रहे हैं, आप, आप उस बच्चे के बारे में जो समस्या है उसको क्यों जानना चाह रहे हैं। तो हम सब शिक्षक हैं और हम सब शिक्षकों का दायित्व बनता है कि सभी बच्चों का सर्वांगीण विकास होना चाहिए। यदि कोई बच्चा कोई समस्या से ग्रस्त है तो उसका निराकरण हम लोगों को करना चाहिए, उसका समस्या को पहचान करना चाहिए, सम-, समस्या की पहचान करने के बाद आ, उसका निराकरण करना चाहिए, तो जिससे बच्चों का सर्वांगीण विकास हो। इसलिए हम लोग उद्देश्य, ये है case study का उद्देश्य, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्या लिखा हूँ। उसके बाद आता है नेचर ऑफ द प्रॉब्लम, समस्या की प्रकृति क्या-क्या हो सकता है बच्चों में। बच्चों में अनेक तरह की समस्या हो सकती है, फिर कुछ समस्याओं को पता लगाया, जैसे श्रवण दोष हो सकता है, कोई न, सुनने में दिक्कत हो, दृष्टि दोष, किसी को देखने में दिक्कत हो, किसी का माँ बाप बहुत गरीब हो, माता पिता की अशिक्षा भी हो, समाज में जागरूकता का अभाव हो, बच्चों में गलत संगत का प्रभाव पड़ा हो, कुछ कामों में विशेष रुचि जैसे खेलना, मूवी देखना, उसका विशेष ज़्यादा रुचि हो, और रुचिपूर्ण शिक्षा का अभाव, यानी क्या समस्या है, इस समस्या के बारे में यहाँ पर हम लोग को थोड़ा सा प्रकाश डालना है। नेक्स्ट टॉपिक है probable regional, reasons for the problems of the child, यानी छात्र की समस्या का संभावित कारण, क्या कारण हो सकता है। यहाँ पर मैंने लिखा है कि राजेश जो है पढ़ने में काफ़ी तेज था और एस ए वन में भी वो अच्छा किया था, लेकिन एफ ए थ्री और एफ ए फोर में वो अच्छा नहीं कर पा रहा था। मैंने इस पर विशेष ध्यान रखने शुरू कर दिया। कक्षा में इसका व्यवहार कुछ बदला बदला सा लग रहा था। जब मैं कुछ लिखने के लिए बोला बोलूं तो वह सही से नहीं लिख पा रहा था। अपनी कलम वह, वह अंगुली में घुमाने लगता था। बार बार अपने बगल के बच्चों, बच्चे की कॉपी को देखने लगता था। कभी-कभी वह सर खुजलाता तो कभी बेंच पर हाथ रख बैठ जाता था। मैंने इसका व्यवहार अलग सा लग रहा था। मैंने इसे अपने पास बुलाकर बड़े प्यार से उसके बारे में जानने का प्रयास किया। पहले तो वह झिझक रहा था, लेकिन बाद में रोते हुए बताया कि उसे कम सुनाई, कम दिखाई देने लगा है। वह एक बार साइकिल से गिर गया था, उसी दिन से ऐसा हो रहा था। मैंने इलाज के बारे में पूछा तो उसने बताया कि माता-पिता की गरीबी के कारण वह कहीं इलाज नहीं कराया। यानी यहाँ पर उसमें प्रॉब्लम क्या है, उस प्रॉब्लम को जानना है, उस प्रॉब्लम को यहाँ पर जान करके लिखना है।
अगला प्रश्न है, what are the strength with child. उस चाइल्ड में कोई गुण है, अच्छा सा गुण उस बच्चे में है, क्या गुण है उसको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर हम लिखे हैं राजेश का व्यवहार अच्छा है, अनुशासन प्रिय लड़का है, नेतृत्व करने में आगे है, ये गुण उनमें है। Detail of intervention carried out with the child. मैंने प्रधानाध्यापक से इसके बारे में बात किया। इसके अभिभावक के सहयोग से इसे सदर अस्पताल इलाज हेतु भेजा, जहां उचित इलाज हुआ और उसे आँख का चश्मा एवं श्रवण यंत्र दिया गया। इफेक्ट ऑफ द इंटरवेंशन क्या हुआ, इसका प्रभाव कुछ पड़ा। अब वह सामान्य व्यवहार कर रहा है, पहले जैसा उसका अधिगम क्षमता हो गया है। अब एस ए टू में अपने कक्षा में अच्छा किया, मतलब जो समस्या है इस समस्या का समाधान हो गया। नीचे क्या लिखना है, यहाँ पर सिग्नेचर सबों से करना है, अपना सिग्नेचर, सुपरवाइजर से सिग्नेचर, मेंटर से सिग्नेचर, एच एम से सिग्नेचर का कॉलम यहाँ पर आपको बनाना है। तो दोस्तों एक यह case study है, आप यहाँ पर इसकी सहायता से अपने स्कूल के किसी बच्चा का case study कर सकते हैं। दोस्तों यदि मेरा चैनल, चैनल आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर करें। मैं नेक्स्ट वीडियो में आ, ये वी वी आई क्वेश्चन जो है आप 501, 502, 503 का गैस क्वेश्चन देने वाला हूँ। ये सुबह तक मैं इसको डालूँगा, इसलिए आप सब्सक्राइब कर लें, जिसका मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे, इसलिए सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरा भी इसका फ़ायदा उठा सके। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।